नमस्कार मैं हूं राजीव निशाना आप सभी का स्वागत है और आज हमने रखा है बेटी है अनमोल बिटिया है अनमोल जो तुम सिखने हो बहुत रधी है ठीक तो कहते हो बिटिया मेरा रूप है बिटिया मेरी शान इस घर की है आं तो उस घर. का विमान वाँ वेगियों का तो है यह बात और साथ ही साथ कि होता है कि एक गजल का मतला और एक शेर है देखिएगा कि जक्म जब दिल का चुपाना आ गया, बेसबब भी मुस्कुराना आ गया, बेसबब भी मुस्कुराना आ गया, और बेवसी पेचारगी हो कब तलग, बेटियों को सर उठाना आ गया, तो प्यारी प्यारी बेटियों को सर उठाना आ गया, और खासकर मैंने एक गजल में कहा भी था, बेटियां जो बड़ी हो जाती है तब देखिएगा कुछ अपने पे भी बात थी कि उप्ये कितना बदल गई हूँ मैं, उप्ये कितना बदल गई हूँ मैं, शम्मा जैसे पिगल गई हूँ मैं, अब कहा शोखियां वो बच्पन की, कितना आगे निकल गई हूँ अब कहा शोखियां वो बच्पन की, कितना आगे निकल गई हूँ मैं, और देखियेगा कि, क्या यही मैं थी, क्या वही मैं हूँ, क्या यही मैं हूँ, किस के सांचे में ढखल गई हूँ किस के सांचे में ढखल गई हूँ, क्या यही मैं थी, क्या वही मैं हूँ, किस के पैकर में ढखल गई हूँ मैं, बहुत बच्पन की, शुक्रिया अंजना, तो वो एक कहते हैं कि, दर्द जाहिर नहीं किया करते। हम सब जिस एज में हैं, हम सब जिस एज में हैं, आप सब गुनी लिगों को परणाम करते कहती हूँ कि, दर्द जाहिर नहीं किया करती, वाक़ी अब समल गई हूँ वाक़ी अब समल गई हूँ मैं, कितना आगे निकल गई हूँ क्या बात है, वोट अच्छे, वोट हूँ बहुत अच्छे, वाक़ी अच्छे जी और एक मैं एक जून हत्या पे कविता लिखी थी जिसे पुरुसकार मिला था, लंबी कविता है दोहे के माध्यम से, मुझ दोहे आपको उसके से रखती हूँ उससे पहले एक दो शेर और सुन लिजिए का की जिन्दकी को आजमाना जानती हूँ जिन्दकी को आजमाना जानती हूँ मैं गमों में मुस्कुराना जानती हूँ गमों में मुस्कुराना जानती हूँ और ये मेरा सजदा नहीं अखलाख ही है ये मेरा सजदा नहीं अखलाख ही है यू तो मैं भी सर उठाना जानती हूँ और बात पहुचे कहीं तक कि तुम लगाओ आग लेकिन देख लेना मैं भी अपना घर बचाना जाना तुम लगाओ आग लेकिन देख लेना मैं भी अपना घर बचाना जानती हूँ और सिर्फ गजलों से नहीं पूनं अमल से मैं अदब्ड भी लिभाना जाना बहुत अब आप बताएं कि मैं वो गविता पढूं समय है तो पढूं नहीं तो हो जाओ हूँ थोड़ा आपकी वाने को अगले आपके सुनते हैं मेरे को लगता है ऐसा करते हैं